हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ जानवी। Janvi tips corner में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको आ, हमारा मौसम चेंज हो गया, आप सब जानते हैं कि बारिश का मौसम चालू हो गया है और इसमें हमें काफ़ी सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स होते रहते हैं हमारे स्किन से रिलेटेड, हमारे हेयर से रिलेटेड। हालाँकि बारिश का मौसम भी काफ़ी ज़रूरी होता है हमारे बॉडी के लिए, हमारे वेदर के लिए, बट हमें काफ़ी सारे प्रोटेक्शंस भी करने पड़ते हैं। और बच्चे तो आप जानते हैं कि बारिश के मौसम को किस तरह से और कितना अच्छे से एंजॉय करते हैं, कितना फ़न करते हैं। पर तनाव, पर जैसे तनाव और प्रदूषण भरे वातावरण में हमें हमारे स्किन के साथ हमारे बालों का भी काफ़ी ध्यान रखना पड़ता है, काफ़ी प्रोटेक्ट करना पड़ता है हमें हमारे बालों को। जैसे बालों को, बालों का टूटना, बालों का झड़ना, रूखे सूखे हो जाना, बालों में संक्रमण संक्रमण समय से पहले ही पक पकना चालू हो जाते हैं हमारे बाल। जैसे ऐसी काफ़ी सारे समस्या से, समस्याओं से हमारे बाल गुजरते रहते हैं और काफ़ी बुरे प्रभाव छोड़ते हैं ये वे, जो वेदर चेंज होता है उससे हमारे बालों पे काफ़ी बुरा प्रभाव पड़ता है। किसी ना किसी रूप में हमें कुछ ना कुछ हमारे बालों के लिए यूज़ करते रहते हैं, जैसे डॉक्टर के पास जाना, दवाइयाँ लेना, काफ़ी सारे हम प्रयोग करते रहते हैं हमारे बालों के लिए। पर आज मैं आपके लिए कुछ हर्बल ये लेकर आई हूँ कि नहीं, उससे आपके बाल हंड्रेड परसेंट आप बालों की परेशानियों से, बालों की तकलीफ़ों से छुटकारा मिल सकता है आपको। तो चलो जानते हैं कि हम बालों और अब मैं आपको ब्राम्ही,मेथी, भृंगराज, एलोवेरा और नीम के गुणों के बारे में बताऊंगी जो हमारे बालों के लिए काफ़ी गुणकारी होते हैं। और इस इस वीडियो को आप एंड तक देखिए और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। ब्राह्मी के बारे में आप सभी जानते हैं, ब्राह्मी हमारे बालों को काफ़ी मजबूती देता है, हमारे मस्तिष्क मस्तिष्क को काफ़ी शक्ति प्रदान करता है, इसका सेवन करना चाहिए। और हमारे हेयर ऑयल में इसका पाउडर बनाकर मिला पाउडर बना के मिलाइए और उसको अपने हेयर स्कैल्प में अच्छे से मालिश कर, करने से हमारे जो हेयर होते हैं उसमें से डैंड्रफ फ्री हो जाते हैं। हमारे हेयर डैंड्रफ काफ़ी काफ़ी कम या टोटल ही निकल जाता है हमारे बालों से और हमारे बाल काफ़ी मजबूत होते हैं। और आप मेथी को भी सभी जानते हैं, मेथी काफ़ी गुणकारी होती है। मेथी हमारे घर के मसालों में यूज़ होती है। मेथी में ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटीन और निकोटीन की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, जिससे हमारे बालों की झड़ने की समस्या दूर होती है और हमारे बाल काफ़ी मजबूत होते हैं। और हमारे स्कैल्प के जो रोम छिद्र होते हैं, जो ओपन पोर्स होता है, वो उसमें से नए बाल उगने में मदद करती है मेथी। और काफ़ी मात्रा में मेथी हमारे बालों को बहुत मात्रा में प्रोटीन्स की मात्रा ज़्यादा पर्याप्त करती है और उसका पाउडर बनाकर आप हेयर ऑयल में मिलाकर अपने स्कैल्प में मालिश करोगे तो आपके बाल काफ़ी स्मूथ और जो बाल पकने की जो समस्याएँ होती है, जो जिनके काफ़ी बाल सफ़ेद होते हैं तो मेथी उसमें भी काफ़ी का काफ़ी मदद करती है उन बालों को सफ़ेद होने से रोकने में। तो मेथी भी बहुत अच्छा सॉल्यूशन है हमारे बालों को अच्छा रखने के लिए। और भृंगराज को भी सभी जानते हैं, भृंगराज हमारे बालों की सुंदरता बढ़ाता है। और भृंगराज में काफ़ी ऐसी जड़ी बूटी की अच्छी मात्रा होती है जो हेयर ऑयल में जड़ी जड़ी बूटी ऑयल बनाने वाले जो होते हैं वो हेयर ऑयल में यूज़ करते हैं, जिससे हमारे बाल सुंदर, मज़बूत और डैंड्रफ फ्री होते हैं। तो भृंगराज भी हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा बहुत अच्छा जड़ी बूटी प्रोडक्ट्स है। और एलोवेरा को भी बहुत आसानी से हम हमारे घर में उगा सकते हैं, क्योंकि एलोवेरा हमारे बालों को स्मूथ और चमकदार बनाता है, हमारे बालों को बहुत अच्छा अच्छे से कंडीशनिंग करता है। इसका जेल हमारे बालों में लगाकर आप 20 से 25 मिनट तक उसे रख दीजिए, छोड़ दीजिए तो हमारे बाल इतने अच्छे चमकदार और प्राकृतिक रूप से स्मूथ हो जाते हैं। एलोवेरा भी और एलोवेरा हमारे स्किन के लिए भी काफ़ी गुणकारी होता है। एलोवेरा से हमारे सिर के जैसे फंगल इन्फेक्शन हो जाता है हमें या हमारे स्किन पर किसी तरह का इन्फेक्शन होता है, इसे भी काफ़ी अच्छी मात्रा में और काफ़ी अच्छी तरीके से क्लीन करता है। नीम को भी सभी जानते हैं, नीम काफ़ी चमत्कारी पेड़ है जो हमारे बालों को बहुत अच्छे अच्छे रोगों से बचाता है, हमारे स्किन को भी बहुत अच्छे अच्छे रोगों से बच, काफ़ी सारे रोगों से बचाता है। जैसे उसके पत्ते, फल, उसकी छाल, उसकी टहनी, सभी औषधि के सभी औषधि के गुणों से भरा है नीम के पेड़ में। और उससे हमारे बालों को काफ़ी अच्छा कंडीशनिंग मिलता है और हमारे बालों की लेंथ भी अच्छी होती है और किसी तरह का इन्फेक्शन है वो भी हमारे बालों का दूर हो जाता है। तो नीम का पेड़ भी, नीम की पत्तियाँ भी हमारे बालों के लिए बहुत अच्छी होती है, बहुत गुणकारी होती है। नीम की पत्तियों का पेस्ट बनाकर उसमें शहद मिलाकर आप अपने स्कैल्प में अच्छे से मालिश करें, अपने स्कैल्प में अच्छे से लगाएँ और उसे 20 मिनट के लिए आप छोड़ दीजिए। आपके सर का डैंड्रफ डैंड्रफ निकल जाएगा, आपकी स्कैल्प डैंड्रफ डैंड्रफ फ्री हो जाएगी और बाल उससे काफ़ी नर्म और चमकदार बनेंगे। नीम की पत्तियाँ उबालकर उबा उबाल कर नहाने से, उस पानी से नहाने से आपके शरीर में या आपके स्कैल्प में किसी तरह का इन्फेक्शन है या आपकी त्वचा से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है या डैंड्रफ का प्रॉब्लम है, हर प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। और जैसे आपके स्किन पर भी किसी तरह का इन्फेक्शन है तो वो भी दूर हो जाएगा। नीम हमारे बालों के लिए भी बालों के लिए और हमारे स्किन के लिए दोनों के लिए बहुत अच्छा होता है। और आपको मेरे ये टिप्स कैसे लगे, आप मुझे कमेंट्स करके बताइए कि आपको मेरे टिप्स कैसे लगे। और आप मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि हेयर्स का सफ़ेद बालों का, बाल झड़ने का प्रॉब्लम हर किसी को होता है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स लोगों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो बना सकूँ। और आपने मेरा ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद और बाय।